हाई गाई वालकूम बैक आपका अपने चानल पे बहुत ही ज़दा स्वाग थे गाईज आज की इस वीडियो में हम आई यूस 18 के न्यू कैमरा फीचर के बारे में बात करने हैं कुछ न्यू सेटिंग्स एपल ने इंट्रीज करें हैं सी 18 के उफीशल अपडेट पे तो उसक टेबल अपडेट में बिल्ड नबर देखने को मनने माला अपके डिवाइस के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर सैटिंग्स में जाना है कैमरा की तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग का सेक्शन तो यहाँ पर आपको वीडियो को ओन कर सकते हो आपकी जो वीडियो है वो काफी बढ़िया तरीके से आपका डिबाइस शूट करेगा वाइट बैलन्स को आटोमेटिकली ये लॉप कर देता है ये फीचर अगर आप इसको यूज करते है अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग पे उसके बाद रिकॉर्ड साउन पे चलते हैं तो यहां पर आपको तीन ओप्शन अडिशनली दी गई है तो पहले आपको यह जो रिकॉर्ड साउन का ओप्शन था वो यहां पर देखने को नहीं मिलता था अब आयसे एटीन के अपडेट में आपल ने इन तीनों ओप्शन को एड़ कर रहा है जैसे कि स्ट यहां पर आपको यहां पर आपको स्टीरियो साउंड को स्लेट करना है तो यहां पर आपके दोनों टॉप के और बॉटम के स्पीकर्स काम करें में तो यहां पर स्टीरियो एफेक्ट आपको प्रवाइड करेगा आपकी वीडियो में तो यहां पर मोनो को स्लेट करते हो एक आपको speaker में sound देखनी को मिलेगी आपकी वीडियो में तो इस तरीके से ये जो record sound का option है वो आपको यहां पर नया देखनी को मल जाता है उसके बाद आपको level का option देखनी को मलता है को मलेंगे जैसे कि यहां पर यह जो flash का button है आपको यहां पर देखने को मल जाता है पहले हम directly यहां से on off कर सकते थे अपनी flash को जैसे यहां पर आप long press करोगे यहां पर बापको यह तीन options देखने को मल जाती है पूराने वाला जो update था उसमें आपको कुछ और ही देखने को मलती थी flash के related अगर आप वीडियो के section पर टैप करते थे यहां पर आपको कुछ ऐसे features देखने को मल जाते थे यहां पर आप देख सकते हो यह मेरे पास iPhone 13 जैसे मैं यहां पर long press करके रखता हूं तो यहां पर जो है वह features की option शो नहीं कर रहा है कि flash को on करना है या off करना है तो यह जो नया feature आपको flash में देखने को मल जाएगा simply आपको long press करके रखना है और आपके सामने यह hidden menu open हो जाता है auto on और flash off का अगर आप यहां से वीडियो को record करना start करोगे अब आपको यहां पर एक pause button भी देखने को मल रहा होगा तो यह जो pause button है आप यहां से पॉस बगारा कर सकते हो तो मैंने यहां से वीडियो को pause करा और जैसे मैं इसको फिर से play करूंगा तो यहां पर आपको वहीं से वीडियो recording start होना शुरू हो चुकी है तो यहां से आप इस तरीके से आप अपनी वीडियो बगारा को pause भी कर सकते हो directly इस बटन की उप करके तो यहां से अब मैं वीडियो को stop करूंगा finish करूंगा तो यहां पर आप देख सकते हो कैसा आपको effect देखने को मिलेगा जहां से अपने वीडियो को pause करा होगा तो यहां पर आप देख सकते हो तकरीबन यहां से मैंने अपनी वीडियो को pause करके फिर से start करा है तो कोई भी आपको इसमें cut बगएरा देखने को नहीं मलने वाला है अगर आप वहीं सही अपनी वीडियो को start करना जाते हो तो वहीं सही start कर सकते हो तो इस तरी के सही आपको नए features IS-18 के update में camera से related देखने को मलने वाले हैं I hope आपको ये video पसंद आई होगी तो मलते हैं guys अगली वीडियो में so thanks for watching thank you so much